बसपा सुप्रीमो mayawati ने एक बार फिर से modi सरकार पर जमकर हमला किया है और ट्वीट करके बीजेपी को बातों बातों में झूठों का सरदार कह दिया। बसपा सुप्रीमो mayawati ने modi की तुलना अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप से कर दी। mayawati ने पीएम modi और बीजेपी पर हमला करते हुए कहा, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के गलत बयानों को पकड़ने के लिए वॉशिंगटन पोस्ट अखबार ने फैक्ट चेकर के जरिए खुलासा किया और बताया कि ट्रंप ने आठ सौ दिन में दस हज़ार से ज्यादा बार झूठ और भ्रम फैलाने वाले दावे किए। यू एस की मीडिया काफी चौकन्ना है, लेकिन पीएम modi के बारे में आपकी क्या राय है? देखा जाए तो modi सरकार अपने झूठे वादों से लोगों को ठग रहे हैं, परंतु इस चुनावी माहौल में यह साफ जाहिर होता है कि जनता भी अब modi सरकार के खिलाफ जाने की सोच रही है। विवादित बयान और धमकियां देने वाले भाजपा के नेता आजकल सुर्खियों में बने हुए हैं। यहां तक कि प्रधानमंत्री narendra modi भी विवादों में फंसे रहे, परंतु उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। यहां तक कि चुनाव आयोग भी उन पर कोई कड़ा रुख जाहिर नहीं कर रही है। इससे पहले mayawati ने बीजेपी पर आरोप लगाते हुए कहा था, बीएसपी महिलाओं का सम्मान करती है, जो जग जाहिर है, लेकिन दुख की बात तो यह है कि अब चुनाव के समय में भी भाजपा सत्ता का दुरुपयोग करके बीएसपी को बदनाम करने पर तुली हुई है। घोसी में पार्टी प्रत्याशी के साथ भी ऐसा ही किया जा रहा है, जो बीजेपी का बहुत ही घिनौना चुनावी हथकंडा है। हाल ही में mayawati ने कांग्रेस को नकली अंबेडकरवादी बताया था और कहा था, बीएसपी वैसे तो बाबा साहेब की प्रेरणा से सर्व समाज के हित के लिए काम करती है, लेकिन सदियों से उपेक्षित दलितों और ओबीसी वर्ग में जन्मे महान संतों, गुरुओं और महापुरुषों के आदर सम्मान में जो काम किए हैं वह ऐतिहासिक है। बीजेपी कांग्रेस की तरह नकली अंबेडकरवादी बनने की कोशिश न करे। साथ उन्होंने यह भी कहा था, बीएसपी राजनीतिक पार्टियों के पहले सामाजिक परिवर्तन और आर्थिक मुक्ति का मूवमेंट है। बीएसपी का जन्म भी बाबा साहेब के जन्मदिन पर उनके अधूरे कारवां को मंजिल तक पहुंचाने के लिए किया गया है, जिसे जातिवादी मानसिकता के तहत कांग्रेस एंड कंपनी के लोगों ने लगभग तीस सालों तक भटकाए रखा था। mayawati ने ट्वीट कर कहा था, परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर बीजेपी और कांग्रेस के लिए वोट की राजनीति और स्वार्थ हो रहे हैं, लेकिन बीएसपी के लिए वह आत्मा के समान है। वे दिल दिमाग में रचे बसे हैं। बीएसपी वैसे भी बीजेपी की तरह राम नाम जपना, जनता को ठगना जैसी राजनीति नहीं करती, यह पूरा देश जानता है।
national dastak को देखने वालों से अपील है कि वह national dastak के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।